Hello guys, I hope you all are doing great. So welcome back to another session. आज के सेशन में जैसे आपको दिख रहा होगा, आज हम एंशिएंट हिस्ट्री करने वाले हैं, ठीक है। हिस्ट्री को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, ancient, medieval and modern. So आज हम इसका सबसे पहले वाला पार्ट जो कि है एंशिएंट हिस्ट्री वो करेंगे, ठीक है। Let's begin. सो सबसे पहले बात करते हैं हिस्टोरिकल एविडेंस की। तो हमें कहाँ से पता चला कि हाँ ऐसा कुछ था भी, जो भी हम हिस्ट्री में इतना सब कुछ पढ़ते हैं वो कैसे पता चला, ठीक है। There are three main source of ancient Indian history. पहली चीज़ कि यहाँ पे तीन सोर्स बताए गए हैं कि Indian History के जो हैं वो तीन मेन सोर्स हैं, ठीक है। सो, सबसे पहले लिटरेचर सोर्स, ठीक है। जो लिटरेचर सोर्सेज हैं वो क्या-क्या हैं? वेदास, उपनिषद, वेदांग्स, सूत्रा, पुराण, एपिक। एपिक क्या है? रामायण और Mahabharata. And the Buddhist text, Jain religious text and also the great literature source of ancient history. तो इतने सारे जो रिटन सोर्स है, ठीक है, लिखे हुए कुछ सोर्सेज हैं, उससे हमें पता चलता है कि हाँ ये सब चीज़ें हुई थी हिस्ट्री, एंशिएंट हिस्ट्री में या एंशिएंट टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट है आर्कियोलॉजिकल सोर्स। तो आर्कियोलॉजिकल सोर्स में क्या-क्या दिखता है हमें? इंस्क्रिप्शंस, जैसे कि वॉल्स पे या कहीं पे कॉइन्स पे लिखे होते हैं, कॉइन्स पे भी कुछ कुछ लिखा होता है, उस चीज़ों से पता चलता है, ठीक है। मॉन्यूमेंट्स, मॉन्यूमेंट्स जो बने हैं उनसे भी पता चलता है, कुछ ऐसे मॉन्यूमेंट्स भी होते हैं जिन पे लिखा होता है तो वो इंस्क्रिप्शन के अंदर आ गया, ठीक है। Next is account of foreign travellers. तो ग्रीक और रोमन राइटर्स जो थे वो बहुत आते थे इंडिया में, ठीक है। और जो सबसे पॉपुलर उनकी बुक है एक इंडिका करके, जो मेगस्थनीज ने लिखी है, और वो चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में रहते थे। सो, ऐसी बुक्स भी हैं बहुत सारी, या बहुत सारे फॉरेन ट्रैवलर्स भी आए हैं, उन्होंने कुछ ना कुछ लिखा है, तो उससे भी हमें पता चलता है कि हाँ ये सब चीज़ें होती थी उस टाइम पे, ठीक है। सो बेसिकली आपको कॉइन से पता चलता है, मॉन्यूमेंट्स से पता चलता है एंड बुक्स से पता चलता है। नेक्स्ट is कि प्री हिस्टोरिक पीरियड था क्या। The history of human settlement in India goes back to the prehistoric term, times when no written records were available for prehistoric India. तो प्री हिस्टोरिक जो ह्यूमन सेटलमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा पुराना है और कुछ उसके रिटन रिकॉर्ड्स भी नहीं मिलते अगर प्री हिस्ट्री के टाइम की बात करें। पर यहाँ पे हमें आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स दिखते हैं, ठीक है, खंडर वगैरह, जैसे आपको अभी ये फ़ोटो दिखाई मैंने, तो ये क्या है, कुछ ना कुछ हमें ऐसे मॉन्यूमेंट्स या स्ट्रक्चर्स दिखते हैं जिससे पता चलता है कि हाँ कुछ ना कुछ तो ह्यूमन सेटलमेंट वहाँ पे थी।
ओके, ये सब चीज़ें मिलती है इंडिया, पूरे इंडिया के अलग अलग प्लेस पे। Next is they include the stone tools, हमें स्टोन टूल्स मिले हैं, पॉटरीज मिली है, आर्टिफैक्ट मिले हैं एंड कुछ मेटल इम्प्लांट्स भी मिले हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें प्री हिस्टोरिक पीपल यूज़ करते थे। They developed of archaeological help much to understand the life and culture of the people who lived in this period. इससे हमें बहुत ही ज़्यादा ये समझने में हेल्प होती है कि उस टाइम के जो लोग थे वो कैसे रहते थे, ठीक है, उनका लाइफस्टाइल क्या था, उनका कल्चर क्या था, तो ये सब चीज़ें पता चलती है, इसलिए हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड्स को डिवाइड किया है फोर पार्ट्स में, ठीक है। पैलियोलिथिक एज जिसको ओल्ड स्टोन एज बोला जाता है, नियोलिथिक एज जिसको न्यू स्टोन एज बोला जाता है, and next is Mesolithic age जिसको मिडिल स्टोन एज बोला जाता है, last one is Chalcolithic age जिसको मेटल एज बोला जाता है, ठीक है। तो पैलोलिथिक एज में क्या होता था, तो ये पैलोलिथिक में मेंस क्या होते थे, हंटर एंड गैदरर्स होते थे। इनके पास कोई भी नॉलेज नहीं थी एग्रीकल्चर की, फायर की या पॉटरी की, कोई भी इनको नॉलेज नहीं थी। नेक्स्ट जो है मीसोलिथिक, इसमें क्या होता है, इसमें भी पीपल हंटर गैदरर्स ही थे, फिशिंग भी करते थे और लेटर स्टेज पे आके इन्होंने एनिमल को डोमेस्टिकेट करना स्टार्ट कर दिया। डोमेस्टिकेट मतलब क्या होता है, उनको पालना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। जैसे काव हो गया, गोट हो गया फॉर मिल्क या और भी अदर रीज़न, मुर्गी हो गया, मुर्गी पालना चालू कर दिया या कुछ भी। तो यहाँ पे उन्होंने ये जो एडिशनल है यहाँ पे क्या हो गया, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल, बाकी सब सेम है, ठीक है। आगे जाके हमें ये भी देखने के लिए मिलता है कि जो लोग थे वो टूल्स बनाना चालू करते थे। जैसे आपने देखा होगा स्टोन टूल्स होते हैं, ठीक है, उनको पॉलिश करने लगे और ज़्यादातर स्टोन के एक्स वगैरह बनाए जाते थे। उससे वो क्या करते थे, एनिमल्स को मारते थे, हंटिंग में उनकी हेल्प होती थी, ठीक है। कॉपर जो पहला मेटल था वो यूज़ किया गया था मैन के द्वारा, ठीक है। फर्स्ट मेटल कौन सा यूज़ किया गया था, कॉपर। ये याद करना है आपको, लिख लो अगर लिख रहे हो तो। और इसी के हिसाब से फिर और भी कॉपर के टूल्स बनना चालू हुए, इसलिए इसको चारकोलिथिक एज भी बोला जाता है, ठीक है। कुछ यहाँ पे बरियल ग्राउंड्स पे मिले हैं और जिसमें एनिमल के बोन स्ट्रक्चर्स को भी पाया गया है। सो ये था प्री हिस्टोरिक पीरियड का division. Next is Indus valley civilization, ठीक है। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है ये वर्ल्ड का one of the earliest civilization है, ये आप सबको पता होगा, ठीक है। और इसको कभी-कभी हड़प्पा सिविलाइजेशन भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है, ये नेम किसने दिया थी, जॉन मार्शल ने, और डिस्कवर किया गया था दयाराम साहनी के द्वारा। In this civilization people were familiar with gold, silver, bronze, lead and copper, but iron was not known by them. So इस सिविलाइजेशन के जो लोग थे इनको gold, silver, bronze, lead, copper इन सब के बारे में पता था, पर उनको आयरन के बारे में नहीं पता था, उसका यूज़ नहीं पता था, ठीक है।
अगर यहाँ पे हम सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर की बात करें तो ये क्या है कि उन्हें पता था टाउन कैसे बनाया जाता है, क्योंकि उनका टाउन बहुत ही सिस्टमेटिक वे में बना हुआ था, ठीक है। सो टाउन प्लानिंग यहाँ पे जो देखी गई थी वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट फीचर माना जाता है सिविलाइजेशन का। Next is use of burnt bricks to construct houses. इनके जो घर थे वो ब्रिक्स से बने हुए होते थे, ठीक है। जो वेल था वो बहुत ही मैनेज था, ड्रेनेज सिस्टम था, ग्रेट बाथ देखा गया एंड मोहनजोदारो, ठीक है। मोहनजोदारो क्या है? Mohenjodaro is the largest of all Indus Valley civilization. Indus Valley civilization या सिटीज़ जो है उसका सबसे लार्जेस्ट सिटी है, ठीक है। और इसका जो एरिया एस्टिमेटेड किया था वो था 200 हेक्टेयर से भी ज़्यादा। इंडस के जो पीपल थे ये कॉटन को प्रोड्यूस करते थे, ठीक है। और इसका ग्रीक टर्म क्या था? Sindon, okay. They mainly produced wheat, barley, rye, pea, rice and mustard. और ये सारी चीज़ें मेनली वो लोग प्रोड्यूस किया करते थे, क्या क्या? Wheat, barley, rice, peas and mustard. अगर बात करें रिलीजन की तो यूनिकॉर्न बुल, ठीक है, यूनिकॉर्न नहीं, यूनिकॉर्न बुल जो था ये मोस्ट वर्कशिप एनिमल था। वहाँ पे पेड़ों की भी पूजा होती थी, बर्ड्स की भी पूजा होती थी, एनिमल की भी पूजा होती थी। कोई एविडेंट नहीं है ऐसा कि वहाँ पे टेम्पल देखे जाए, लेकिन अगर मेल डाइटी की बात करें, भगवान की बात करें तो प्रोटो शिवा को ये मानते थे, ठीक है। और एक उनका एक बहुत अच्छा स्ट्रक्चर भी आपको दिखेगा सील्स पे, ठीक है। मैंने आगे फ़ोटो भी लगाई है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो सील पे इन, अ, प्रोटो शिवा का एक स्ट्रक्चर दिखेगा योगा के पॉस्चर में, ठीक है। एंड आजू बाजू उनके एनिमल्स हैं, टाइगर्स है, राइनो है, बफेलो है, अलग अलग डायरेक्शन में फेस कर रहे हैं, ठीक है। फिर फायर वर्कशिप जो होता है उसकी भी एविडेंट यहाँ पे पाई गई थी लोथल और हड़प्पा जैसे साइट पे। Next is Harappan script is pictographic. इनके जो भी स्क्रिप्ट थे कुछ लिखा हुआ नहीं था, वर्ड्स में नहीं था, सारे चीज़ें पिक्चर्स में थी। और ये पिक्चर्स या जो भी इनका चीज़ होता था वो राइट टू लेफ्ट लिखते थे, ठीक है, in the first line and second line में लेफ्ट टू राइट। ये जो राइटिंग स्टाइल है इसको बूस्ट्रोफीडॉन बोला जाता है। Next is major Indus Valley sites. Indus Valley में मेजर साइट्स क्या थे, ठीक है, हम एक टेबुलर फॉर्म में ही करेंगे। पहला है जो मेजर साइट वो है हड़प्पा, ठीक है। ये कौन से ईयर में खोजा गया? 1912 में। कौन से रिवर के पास है? रावी रिवर के पास है। इसको किसने खोजा, किसने एक्सकवेट किया? दयाराम साहनी ने। अभी ये कहाँ पे है? पाकिस्तान में। मेजर फाइंडिंग यहाँ हमें क्या मिली थी? Stone dancing figure of Nataraja, ठीक है। तो ये ऐसी एक फिगर मिली थी स्टोन की, डांसिंग फिगर नटराजा की, एंड सिमेट्री मिली है एक, ठीक है। सो ये मेजर यहाँ की फाइंडिंग थी।
नेक्स्ट साइट है मोहनजोदारो, जिसको माउंट ऑफ डेड बोला जाता है। ये 1920 22 में खोजा गया। यहाँ पे जो रिवर, कौन से रिवर के पास है ये? इंदस। एक्सकवेटर कौन है इनके? आर डी बैनर्जी। इसका लोकेशन है पाकिस्तान ओनली, ठीक है, ये भी अभी पाकिस्तान में है। और यहाँ पे फाइंडिंग्स क्या थी? Great bath, bronze dancing girl, एक ऐसी ब्रॉन्ज की डांसिंग गर्ल की स्टैचू टाइप मिली थी और ग्रेट बाथ यहाँ पे खोजा गया था। नेक्स्ट इज जो साइट का नाम है वो है चन्हुदारो। ये ईयर 1931 में खोजा गया था। ये इंदस रिवर के पास है। इसको किसने एक्सकवेट किया था? एन गोपाल मजुमदार ने। ये भी अभी पाकिस्तान में है। यहाँ पे क्या क्या चीज़ें पाई गई थी? यूज़ ऑफ लिपस्टिक देखा गया, ब्रेड मेकिंग फैक्ट्री देखी गई, only in this site without a citadel. So citadel क्या होता है? साइड साइड से ना, जब जैसे आपका मान लो ये घर है, ठीक है, ये आपका घर है और आपने इसके आजू बाजू से ऐसे फोर्ट टाइप का बना दिया या कुछ ऐसे प्रोटेक्शन बना दी। अगर जो आर्मी कैंप में रहता होगा उनको पता होगा, आपके बहुत सारे घर होते हैं और साइड साइड से हर जगह बाउंड्री बना देती है। सो, ऐसे एक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं सिटीडेल, और वो चीज़ यहाँ नहीं थी, ठीक है। नेक्स्ट साइट है रूपर। ये 1953 में खोजा गया, सतलुज रिवर के पास है। इसको वाई डी शर्मा ने खोजा, ठीक है, एंड ये अभी इंडिया हरियाणा में है। यहाँ पे क्या क्या चीज़ें पाई गई थी? Burial of dog with ham with human और मड ब्रिक चेम्बर्स, तो ये दो चीज़ें यहाँ पे मिली थी। नेक्स्ट साइड है काली बगान, ठीक है, ये 1955 में खोजा गया, रिवर घाघर के पास है। ए घोष ने इसको खोजा था। ये इंडिया राजस्थान में है, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या मिला? टू टाइप ऑफ बरियल्स। यहाँ पे बरियल्स मिले हमें, एक सर्कुलर ग्रेव, रेक्टेंगुलर ग्रेव और बोन्स ऑफ कैमल भी मिला, ठीक है। कुछ ऐसा सर्कुलर शेप में ग्रे, ग्रेव मिला, फिर रेक्टेंगुलर शेप में मिला, बोन्स मिले, ये सब चीज़ें यहाँ पे मिली थी। नेक्स्ट साइट है लोथल, ठीक है, ये 1955 या 1960 में खोजा गया है। रिवर बोगाफ के पास ये है, रिवर भोगवा के पास है ये। इसको एक्सकवेट किया है आर एस राव ने। इसकी लोकेशन है इंडिया गुजरात। यहाँ क्या क्या पाया गया था? डॉकयार्ड, ठीक है, पेंटेड जार कुछ इस तरीके से, एंड राइस के हस्क। नेक्स्ट साइड है बनावाली, ठीक है, ये 1974 में खोजा गया। ये साबरमती रिवर के पास है। इसको आर एस बीस्ट ने खोजा था। इसकी लोकेशन कहाँ है? इंडिया हरियाणा। यहाँ पे क्या क्या पाया गया? टेराकोटा के फिगर्स पाए गए, कुछ प्लॉग पाया गया एंड बार्ली पाए गए। इसके साथ साथ क्ले के कुछ फिगर्स भी यहाँ पे पाए गए थे, ठीक है।
नेक्स्ट साइट है धोलवरिया, ये 1990 में खोजा गया है, ये मानस रिवर के पास है, ठीक है। और इसको एक्सकवेट किया था आर एस बीस्ट ने। इंडिया में ही इसकी लोकेशन है, गुजरात में रन ऑफ कच्छ के पास है ये। यहाँ पे क्या क्या पाया गया था? साइन बोर्ड्स पाए गए, वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम पाया गया, नंबर ऑफ रिजर्वॉयर्स पाए गए एंड एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी भी देखी गई यहाँ पे, ठीक है। इसके लिए कंफ्यूजन है, मैं बता दे रही हूँ साथ में ही, किसी बुक में या क-, बहुत सारे बुक्स में आपको ये भी दिखेगा 1990 की जगह आपको दिखेगा 1967, ठीक है। और एक्सकवेटर की जगह आर एस बीस्ट की जगह आपको दिखेगा जे पी जोशी। सो ये कन्फ्यूजन है एक इसमें, इसलिए मैं आपको साथ में दोनों बता दे रही हूँ। सो आपको कहीं पे ये मिलेगा, कहीं पे ये मिलेगा, मैं इसके साथ ही जा रही हूँ because धोलवरिया जो है वो लेटेस्ट साइट मानी जाती है एंड यूनेस्को की तरफ से इसको साइट्स में या ऐड भी किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में। सो मेरे हिसाब से ये 1990 वाला करेक्ट होगा, लेकिन ये भी दिया है काफ़ी सारे बुक में, इसलिए मैंने आपको बता दिया। सो देखो ये, ये होते हैं सील्स, ठीक है। मैंने अभी बताया था ना कि सील्स, अ, हमें देखने मिलते थे और वो पिक्टोग्राफी होती थी उनकी, तो इस टाइप के सील्स होते थे, इस पर कुछ पिक्चर्स बने रहते थे या अजीब से पैटर्न्स होते थे, ठीक है। एंड ज्वेलरीज भी कुछ कुछ पाई जाती थी, तो ये सारे इस टाइप की ज्वेलरीज भी देखी गई हैं, ठीक है। Next is decline of civilization. ये जो हड़प्पन या इंडस वैली सिविलाइजेशन थी ये डिक्लाइन हुई एकदम से और किसी को आज तक इसका रीज़न नहीं पता, ठीक है। तो हड़प्पन वैली सिविलाइजेशन जो थी वो बहुत ही फ्लरिश थी अप टू कब तक, 1800 बीसी तक। देन एकदम से वो डिक्लाइन होने लगी। There is no unanimity about the reason of decline of the civilization. जैसे मैंने बताया अभी तक हमें पता नहीं चला है कि इस जो सिविलाइजेशन का डिक्लाइन जो हुआ है वो कैसे हुआ है, ठीक है। बहुत सारे स्कॉलर्स अलग-अलग रीज़न देते हैं, जैसे कि बोला जाता है कुछ एपिडेमिक हुआ होगा, जैसे कोविड नाइन्टीन हुआ पैंडमिक, उसी तरीके से एपिडेमिक होता है जो किसी पर्टिकुलर एरिया में ही होता है वो इस टाइप का डिजीज़। तो बोलते हैं कि कुछ डिजीज़ हुआ होगा या फ्लड आया होगा, कुछ क्लाइमेट चेंज हुए होंगे या कुछ वॉर हो गए, ठीक है। ये सारे रीजंस हो सकते हैं, ऐसा बोला जाता है, बट अभी तक हमें पता नहीं कि क्यों हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ। ओके, नेक्स्ट आते हैं वैदिक पीरियड पे, ठीक है। वैदिक पीरियड क्या था और कब से कब तक था? वैदिक पीरियड जो है हमारा 1500 बीसी से लेके 600 बीसी तक था, ठीक है। It was a rural civilization and started when arrival of Aryas in India subcontinent from Central Asia.
ये एक रूरल सिविलाइजेशन है, ठीक है, और स्टार्ट हुई जब आर्यास सब सेंट्रल एशिया से सब कॉन्टिनेंट में शिफ्ट होना स्टार्ट हुए। वो आके अफगानिस्तान, पाकिस्तान एंड इंडिया जैसी कंट्री में सेटल्ड हुए। The whole region in which the Aryas were first settled in India were known as land of seven region या सप्त सिंधु, ठीक है, सप्त सिंधु या लैंड ऑफ सेवन रिवर्स बोला जाता था जहाँ पे ये लोग आके सेटल हुए थे। जैसे आपको पता होगा, आपने इतना तो पढ़ा होगा, जो भी हिस्टोरिकल टाइम में आप देखोगे सेटलमेंट वो सारी कहाँ होती थी, रिवर्स के पास ही होती थी, क्योंकि वाटर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारी लाइफ के लिए, ठीक है, तो वाटर के पास ही सारी सेटलमेंट होती थी। दिस इंक्लूड्स द रिवर, जब अब यहाँ पे आपने बोला ना सप्त सिंधु मतलब सात रिवर वहाँ पे है, तो पांच ट्रिब्यूटरीज इंदस के पास जो होती थी, ये पुराने नाम है, ठीक है, अभी ये सारे रिवर के नाम चेंज हो चुके हैं। विस्तास्था, अस्किनी, विपास, पुरुषिनी एंड सुतुत्री, ठीक है, तो ये सारे ट्रिब्यूटरीज थे इंदस रिवर के, ये सारे नाम अभी चेंज हो चुके हैं, सो आपको इनको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट इज वेदा मीन्स क्या, वेद या वैदिक पीरियड। तो वेद मतलब क्या होता है, मंत्र एंड श्लोक, ठीक है, ये नॉलेज या कंसाइंस के लिए भी रेफर किया जाता है। अब चार हमारे वेद होते हैं, कौन कौन से वेद होते हैं देखते हैं हम। सबसे ओल्डेस्ट वेदा है, ठीक है, ऋग्वेदा। ऋग्वेद में क्या है, ये ऐसे क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ऋग्वेद में कलेक्शन ऑफ हाइम्स है, हाइम्स क्या होते हैं, मंत्र, ठीक है, और इसमें दस मंडालाज हैं। यहाँ पे आपको गायत्री मंत्र भी मिलेगा, सबको ही गायत्री मंत्र पता होगा सबको तो, ठीक है। देन सामवेदा, सामवेदा में क्या है, book of mantra related to music और चैंट, म्यूजिक से रिलेटेड है, ठीक है, और चैंट से मंत्र जो एकदम से मंत्र करते जाते हैं ना तो उसको चैंट बोलते हैं, चैंटिंग करना, ठीक है। तो हमने क्या देखा, ऋग्वेदा, सामवेदा, यजुर्वेदा। यजुर्वेदा में क्या है, सैक्रिफिशियल प्रेयर्स, कुछ चीज़ हम सैक्रिफाई करते हैं तो उसकी प्रेयर्स वगैरह करते हैं, जब बलि वगैरह चढ़ाते हैं तो इसमें उन सब चीज़ों के बारे में लिखा है, ठीक है। And last one is Atharvaveda. Atharvaveda में magical formulas, charms and spell के बारे में है, ठीक है। So book of magical formulas, charms and spell. Next अभी हम देखेंगे अर्ली वैदिक पीरियड। वैदिक पीरियड को भी दो में डिवाइड किया होता है, early Vedic and later Vedic. तो अभी अर्ली वैदिक का देखते हैं। The main source of information for the studies of early Vedic age people is Rigveda. Rigveda में अर्ली वैदिक पीपल के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है हमें, ठीक है। The founder of Vedic culture were the Aryans. Vedic culture जो है उसके फाउंडर कौन थे, आर्यंस थे। Probably immigrant people who first arrived in India is dated around 2000 to 1500 BC. So कब आए थे? अभी हमने पीछे ही पढ़ा ना कि वो सेंट्रल एशिया से आए थे सब कॉन्टिनेंट में और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और इंडिया जैसी कंट्रीज़ में सेटल्ड हुए थे। तो ये इमिग्रेंट पीपल ही थे।
ये जब आए और इन्होंने एक वैदिक कल्चर फाउंड किया, उनको हम आर्यास बोलते हैं, ठीक है, आर्यंस। सो ये जो ऋग वैदिक सोसाइटी थी अर्ली वैदिक पीरियड में, इसमें ये बेसिकली किनशिप के ऊपर बेस्ड होती थी एंड यहाँ पे आर्यंस ही रहा करते थे। वो एसेंशियली ट्राइबल पीपल ही थे, ठीक है। और ट्राइब को क्या बोला जाता था? जना, जे ए एन ए, जना बोला जाता था। और, और एक सोसाइटिकल टाइप की फैमिली में रहा करते थे जिसको ग्राम बोला जाता था, जैसे अभी भी ग्राम पंचायत वर्ड यूज़ होता है, ठीक है। एंड फैमिली के हेड को ये गृहपति बोलते थे। ये सोसाइटी भी पेट्रियार्कल ही थी, ठीक है। पेट्रियार्कल सोसाइटी क्या होता है, जहाँ पे, अ, मेल जो होते हैं वो हेड होते हैं फैमिली के। और ये भी देखा गया था यहाँ पे कि ज़्यादातर मोनोगमी प्रैक्टिस की जाती थी। मोनोगमी क्या होता है, एक मेल है तो उसकी एक ही वाइफ है, ना कि मल्टीपल लोगों से उन्होंने शादी की हुई है, ठीक है। अर्ली वैदिक पीरियड का एक ये भी बहुत बड़ा चीज़ है और कहा, या कहा जाता है, ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ पे वुमेंस को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाती थी एज मेन, ठीक है, स्पिरिचुअली भी और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के लिए, दोनों के लिए, ठीक है। सोशल डिवीजन अगेन यहाँ पे भी था, ठीक है, वर्णास बोला जाता है उनको, सोशल डिवीजन जो अर्ली वैदिक में होता था, ठीक है। ये एक टर्म यूज़ किया जाता था जिसमें लोगों का डिवीजन होता था basically in the terms of colour या कौन सी लैंग्वेज वो स्पीक कर रहे हैं या वो कहाँ से हैं, इस बेसिस पे। यहाँ पे कास्ट सिस्टम कोई फाउंड नहीं किया जाता, पर ये देखा गया था जो भी नॉन आर्यन पीपल्स थे उनको ये लोग दास या शूद्र बोला करते थे, ठीक है। और जैसे मैंने अभी बताया कि वुमेंस को इक्वल अपॉर्चुनिटी देते थे अर्ली वैदिक में, और ये लेट वैदिक पीरियड में नहीं देखा जाता था। सो क्या इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ देते थे? रिस्पेक्टेबल स्टेटस दी जाती थी सोसाइटी में, ठीक है। वो भी ट्राइबल असेंबलीज जो होती थी उसका पार्ट बनती थी, ठीक है। हेड भी करते हुए देखा गया है। रिलीजियस जो सैक्रिफाइस होते थे उसमें भी पार्ट लेती थी। चाइल्ड मैरिज यहाँ पे नहीं देखी जाती थी, ठीक है। और मैरिजेबल एज जो होती थी वो सिक्सटीन सेवनटीन गर्ल्स के लिए मानी जाती थी तब। In other terms early Vedic period में कंडीशन बहुत ही बेटर थी as compare to later Vedic period. अगर हम इनके रिलीजन की बात करें अर्ली वैदिक पीरियड की, तो ये लोग ज़्यादातर नेचर की वर्कशिप करते थे, ठीक है। कोई टेम्पल्स वगैरह नहीं देखे गए, कोई मूर्ति वगैरह, कोई आइडल्स नहीं देखे जाते थे यहाँ पे। कुछ मेजर गॉड वगैरह यहाँ पे देखे गए थे, जैसे कि ऋग्वेदा में आपको पता है मंत्र लिखे हैं, तो इंद्रा जो है, भगवान इंद्र, ठीक है, ज़्यादातर नेचर वर्कशिप होती थी यहाँ पे। सो भगवान इंद्र के लिए 250 प्लस हाइम्स यहाँ पे ऋग्वेदा में आपको दिखेंगी। बहुत सारी गॉडेस थी, जैसे Usha goddess of dawn, Aditi mother of gods, ठीक है, Prithvi earth goddess, Arani forest goddess.
और नेचर वर्कशिप में बेसिक क्या आता है, जैसे कि जल, अग्नि, वायु, तो ये सारी चीज़ें हो गई। अब आते हैं हम लेटर वैदिक पीरियड पे, ठीक है। सो लेटर वैदिक एज कब से कब तक था? थाउजेंड बीसी से लेके सिक्स हंड्रेड बीसी तक, ठीक है। जो लेटर वैदिक एज है इसमें बहुत सारे चेंजेस हुए, ठीक है, बहुत सारे डेवलपमेंट हुए, बहुत ज़्यादा रिलीजियस प्रैक्टिस टेक प्लेस होने लगी, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल कंडीशन बहुत ही चेंज हो गए थे। और इसके बारे में कहाँ से पता चलता है? सामवेदा के बारे में। इसके बारे में भी हम वैसे ही पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर रिलीजन देखा जाए तो मेजर गॉड कौन थे यहाँ पे? प्रजापति, विष्णु, रुद्र, ठीक है, ये मेजर गॉड्स यहाँ पे देखे गए हैं। नेचर वर्कशिप से लोग हट के आइडल वर्कशिप पे आने लगे थे, ठीक है। यहाँ पे अब आप देखोगे तो आपको कास्ट सिस्टम मिलने लगेगा। यहाँ पे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये जो कास्ट होते हैं, ये चीज़ें यहाँ पे आपको दिखने लग जाएगी, ठीक है। ब्राह्मण क्या होता है? प्रीस्ट, क्षत्रिय वॉरियर को बोला जाता था। वैश्य में क्या आता है? एग्रीकल्चर या ट्रेडर्स, एंड शूद्र में आता है जो ये अपर थ्री क्लासेस हैं उनको सर्व करेंगे। यहाँ पे वुमेंस को उतनी फ्रीडम एंड रिस्पेक्ट नहीं दी जाती थी या उतना स्टेटस नहीं दिया जाता था, उनका स्टेटस धीरे धीरे कम होते जा रहा था as compare to early Vedic period. जो लोग यहाँ पहले ट्राइब्स में रहते थे अब वो सेटल होने लगे थे और एक स्ट्रॉन्ग किंगडम्स बनने लगे थे। किंग के बाद बहुत ज़्यादा पावर आने लगी थी, ठीक है। और किंग जो था अपनी आर्मी वगैरह मेंटेन करता था, आर्मी के भी फिर ऐसे सेनापति ये सब बनने लगे, ठीक है। प्रीस्ट, पुरोहित जिसको बोला जाता है, कमांडर इन चीफ, सेनापति, फिर टैक्स कलेक्ट करने के लिए लोग रखे गए, क्वीन वगैरह, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं उपनिषद, ठीक है। The term Upanishad indicates knowledge acquiring by sitting close to the teachers. Upanishad मतलब क्या होता है? कोई नॉलेज एक्वायर करना, कैसे? By sitting close to the teachers. मतलब जो गुरुकुल वगैरह आप देखते होगे ना, तो उसमें आपने देखा होगा वो लोग कैसे अपने टीचर के पास जाते थे, वो बताता था या कुछ भी सिखाता था उनको टेक्निक्स वगैरह। सो बेसिकली ये टर्म उसी को ही इंडिकेट करता है। Under it many metaphysical topics such as the origin of universe, the nature of God, the origin and death of mankind, etc were discussed. अब टीचर उनके साथ क्या-क्या डिस्कस करता था, ठीक है। Origin of universe, origin of universe में क्या आ जाएगा? सब कुछ आ जाएगा, ज्योग्राफी आ जाएगी, फिजिक्स आ जाएगी आपका, ठीक है। फिर नेचर ऑफ गॉड, कुछ रिलीजन के चीज़ें आ गई, डेथ कैसे होती है, कोई बॉर्न कैसे होता है, ये सारी चीज़ें डिस्कस की जाती थी, ठीक है।
They do not believe in orthodox ritual and sacrifice. पुरानी सोच में कुछ रिचुअल्स जो होते हैं या कोई सैक्रिफाइस जो किया जाता है, बलि देना, इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते थे। On the contrary they are the followers of karma. वो किस चीज़ पे बिलीव करते थे? एक्शंस पे, कर्म पे, आत्मा पे, सोल पे एंड गॉड पे, ब्रह्मा पे, ठीक है। इन तीन चीज़ों पे ये बिलीव करते थे। They are spiritual and philosopher in nature. जो उपनिषद के लोग होते थे या टीचर्स, बच्चे जो भी होते थे, वो क्या बिलीव करते थे? Spiritual and philosophy of nature में यूज़ करते थे। रिचुअल सैक्रिफाइस इन सब चीज़ों में बिलीव नहीं करते थे और कर्म, आत्मा एंड ब्रह्मा इन चीज़ों को मानते थे। They are also known as Vedanta और the end of Vedants. They always preach ज्ञान मार्ग, नॉलेज पाथ, ठीक है। हमेशा नॉलेज का पाथ यही सिखाया करते थे कि नॉलेज पे जाओ। एंड इनको वेदांतास बोला जाता था। वेदांतास मतलब क्या होता है? End of Vedas. There are 108 Upanishads, 108 Upanishad हैं। एंड जो हमारा नेशनल मोटो है सत्यमेव जयते, ट्रुथ अलोन ट्रायम्फ्स, ये भी उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं बुद्धिज़्म पे। बुद्धिज़्म के फाउंडर कौन है? गौतम बुद्ध जो है ये फाउंडर है बुद्धिज़्म के। कुछ फैक्ट है बुद्धिज़्म के बारे में, जैसे कि बर्थ एंड बर्थ का सिंबल क्या है? लोटस एंड बुल। तो कब बर्थ हुई थी गौतम बुद्धा की? बॉर्न हुए थे 1563 बीसी में एट लुम्बिनी, नेपाल, ठीक है। आपको बस ये याद रखना है, लुम्बिनी नेपाल में बॉर्न हुए थे in Shakya Kshatriya clan on Vaishakh on Vaishakh Purnima day. ये सब याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऐसा एक दो जगह क्वेश्चन देखा है कि बुद्ध जो था वो कहाँ बॉर्न हुआ था, ऐसे करके आता है, तो लुम्बिनी नेपाल आपको याद रखना है, ठीक है। इनका सिंबल क्या है बर्थ के लिए? लोटस एंड बुल, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट इज फैमिली मेम्बर। इनके फैमिली मेम्बर कौन थे? इनके फादर, मदर, इनका सन और इनकी वाइफ। तो फादर का नाम क्या है? शुद्धोधना। मदर का नाम है महामाया, ठीक है। कौशल्या डायनेस्टी की प्रिंसेस थी ये। वाइफ का नाम है यशोधरा एंड सन का नाम था इनका राहुल। रिनंसिएशन, इसका सिंबल है हॉर्स एंड ये इन्होंने किया था at the age of 29। Next is enlightenment. Enlightenment इनको मिली थी बोधि ट्री के नीचे, इसलिए इसका सिंबल बोधि ट्री है। कितने एज पे मिली थी? At the age of 35, under the peepal tree on the bank of Neranjana river. First sermon अपना कहाँ दिया था इन्होंने? At Sarnath to his 5 disciples, ठीक है। 5 डिसिपल्स के साथ अपना फर्स्ट सरमॉन इन्होंने दिया था। इसका सिंबल है व्हील, ठीक है, और इसको बोलते हैं धर्म चक्र परिवर्तन।
Next is death. Death का सिंबल है stupa. At the age of 80 he died, ठीक है, 483 बीसी में इन कुशीनगर। गौतम बुद्धा जो थे एस्टैब्लिश किया इन्होंने एट फोल्ड पाथ, जिसको बोला जाता है अष्टांगिका मार्ग, ठीक है। त्रिरत्न होते हैं बुद्धिज्म में, ठीक है। Triratna in Buddhism stands for three pillar. तीन पिलर के लिए ये स्टैंड करता है। तीन पिलर क्या है? बुद्धा उसके जो फाउंडर हैं, ठीक है। सेकंड पिलर है धम्मा, उनकी टीचिंग्स, एंड लास्ट पिलर है संघ, जो है order of Buddhist monk and nun. जो भी बुद्धिस्ट मॉन्क है और नन है वो संघ में आती हैं। तो क्या तीन पिलर है? फाउंडर उनके, ठीक है, उनकी टीचिंग्स और उनके monks and nuns. Buddhist council, ठीक है, मीटिंग्स या काउंसिल कैसे होती थी, कहाँ होती थी, फर्स्ट कहाँ हुई थी? तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो थी वो राजगिरी में हेल्ड हुई थी इन 1483 बीसी, ठीक है, under patronage of Ajatashatru and Mahakashyap its president. तो अजातशत्रु जो थे ये और महाकश्यप, इनके अंडर फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी कहाँ पे? राजगिरी में। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ हुई थी? ये हुई थी वैशाली में, ये हुई थी eighteen and eighteen hundred eighty three B C में, under the patronage of king Kalashoka and his presidency of Sambha Kami. So कहाँ हुई थी सेकंड काउंसिल? वैशाली में। किसके under? King Kalashoka and presidence of Sabha Kami. Third, ऐसे बहुत सारी हुई है, आपको सब कुछ याद नहीं करना, ठीक है। मैं एक बार इसको you just have to go through it once. आपसे सुपरलेटिव के फॉर्म में फर्स्ट पूछ सकता है, लास्ट पूछ सकता है, लेकिन आपको सारा एक एक करके नहीं पूछेगा, ठीक है। अभी आपको यूपीएससी लेवल वाली हिस्ट्री नहीं करनी, मैं कुछ छोड़ना नहीं चाहती इसलिए मैंने नोट्स में दे दिया है, तो आप एक बार इसको प्लीज़ रीड कर लेना। मैं आपको ब्रीफली बता देती हूँ, ठीक है। थर्ड कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में, एंड फोर्थ कहाँ हुई थी? कुंडलवन में। अब आते हैं हम जैनिज्म पे, ठीक है। बुद्धिज्म, जैनिज्म, जैनिज्म के फाउंडर कौन थे? ऋषभ देव, ठीक है। ऋषभ देव जो थे ये जैनिज्म के फाउंडर थे। There are 24 Tirthankaras in Jainism, 24 Tirthankaras है, ठीक है। Rishabh Dev being the first and Mahavir being the last, 24 Tirthankaras. तो पहले, सबसे पहले थे ऋषभ देव और लास्ट थे महावीर, ठीक है। 5 डॉक्टरीन ऑफ जैनिज्म आर, 5 डॉक्टरीन है या कुछ 5 ये मतलब फीचर्स बोल सकते हो इसके, या इसके बेस पे ये चलते हैं, वो क्या-क्या है? अहिंसा, Asteya, Aparigraha, Satya and Brahmacharya. तो ये पांच इनके डॉक्टरीन्स है, ठीक है। जो त्रिरत्नस है जैनिज्म के वो क्या क्या है? Right knowledge, right faith and right conduct. Okay, fact about Vardhaman Mahavir, ठीक है, महावीर के बारे में कुछ जान लेते हैं, जैसे हमने गौतम बुद्ध के बारे में जाना, ठीक है। इनका बर्थ कहाँ हुआ था? 540 बीसी में, कुंदन ग्राम नियर वैशाली, बिहार। इनके फैमिली मेम्बर में कौन थे? इनके फादर सिद्धार्थ, इनकी मदर त्रिशला, इनकी wife Yashoda and daughter Priyadarshini, ठीक है। इनका रिनाउंसिएशन हुआ था at the age of 30। Kaivalya या सुप्रीम नॉलेज इनको कब मिली थी? At the age of 42 under sal tree. मैं भी पहले बहुत कंफ्यूज होती थी महावीर और बुद्ध में, ठीक है, क्योंकि दोनों का ऑलमोस्ट सेम है। तो बेसिक आपको बस ये याद रखना है कि गौतम बुद्ध जो है वो बुद्धिज़्म के हैं एंड महावीर क्या है, कहाँ के हैं, जैनिज़्म के हैं, ठीक है। इनका फर्स्ट सरमन कब था, कहाँ था? At Pavapuri to his 11 disciples known as Gandharas, ठीक है, 11 डिसिपल्स जिनको गंधार्स बोला जाता था। इनकी डेथ हुई थी at the age of 72 in 1468 BC. Okay, next is Mahajanapadas. तो क्या है? The Anguttara Nyaya Buddhist literature, Buddhist literature को ये बोला जाता है, ठीक है, और जैन लिटरेचर को बोला जाता है भागवी सुत्ता, ठीक है। Mentions the list of 16 Mahajanapadas, 16 Mahajanapada की लिस्ट मेंशन करते हैं। Magadha was very powerful Mahajanapada among the 16 Mahajanapada. Its capital is Rajgir. Magadha जो है सबसे पावरफुल माना जाता था 16 में से और उसकी कैपिटल थी राजगिरी। असास्का या अस्माका जो था यही एक महाजनपदा था जो साउथ इंडिया में लोकेटेड था and the capital of Assaka was Pujana. Okay, next is major dynasties in ancient India. Ancient India में कुछ मेजर डायनेस्टीज थी, वो कौन-कौन सी थी? सो मगध एम्पायर जो था वो 1684 बीसी से लेके 320 बीसी तक था, ठीक है। Magadha was one of the most powerful Mahajanapadas in six century BCE, ठीक है। अभी हमने पीछे भी देखा ये one of the most powerful Mahajanapada था, ठीक है। Bimbisara was the founder of हरिकायना डायनेस्टी। तो हरिकायना डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? Bimbisara. Magadha came into the prominent position under the leadership of Bimbisara. जब बिंबिसार लीडर बने, किंग बने, तब उनकी पोजीशन पे या उनके लीडरशिप की वजह से मगध एक बहुत ही प्रोमिनेंट पोजीशन पे आ गया या मगध जो था वो बहुत ही पावरफुल बन गया। नेक्स्ट है अजात शत्रु, ठीक है, ये सन था बिंबिसार का and occupy the throne by killing his father. तो इसने अपने फादर को किल किया एंड उसके बाद राजगद्दी पे ये आया। उसके बाद अजात शत्रु का सन आता है उदयदीन, ठीक है, ये उसका बेटा था। इसने सिटी ऑफ पाटलिपुत्र को फाउंड किया एंड इसने अपनी कैपिटल मगध से राजगिरी में शिफ्ट की और राजगिरी से पाटलिपुत्र में, ठीक है। और उसके बाद इसने जो मगध में राजगिरी कैपिटल थी उसको शिफ्ट करके पाटलिपुत्र में कर दी। नेक्स्ट is Nagadasa की लास्ट रूलर थे हरिकायना डायनेस्टी के, ठीक है। उसके बाद दूसरी डायनेस्टी आती है, कौन सी डायनेस्टी? शिशुनाग, ठीक है। शिशुनाग ही इसका फाउंडर था और उसने नाम रखा Shishunaga dynasty. He was succeeded by Kalashoka and Nandivarman. फिर ये जो शिशुनाग की शुंग डायनेस्टी है या शिशु शुंग डायनेस्टी है, इनका भी डिक्लाइन होता है। Then Nanda dynasty आती है, ठीक है। इसके फाउंडर थे महापद्मनंदा। लास्ट नंदा जो किंग थे वो थे धनानंदा, ठीक है। ये लास्ट किंग थे और ये रूल कर रहे थे मगध पे कब? जब अलेक्जेंडर्स का इन्वेशन हुआ था। अलेक्जेंडर द ग्रेट आपने पढ़ा होगा, ठीक है। Indian History में इसका ज़्यादा नहीं है, बस यही है यहाँ पे इन्वेजन करने की इन्होंने कोशिश की थी बट ये आ नहीं पाए थे इंडिया में। अलेक्जेंडर का इन्वेजन कब हुआ था? 1326 बीसी में। तो Alexander of Macedonia fought the battle of Jhelum with Porus, ruler of India, to conquer Indian territory. The battle was fought on the bank of river Jhelum. River Jhelum के बैंक पे ये लड़ाई लड़ी गई थी, ठीक है। पोरस एक इंडियन रूलर थे, उनके साथ इनकी फाइट हुई थी, बैटल ऑफ झेलम बोला जाता है उसको, ठीक है। ये फेल हो गए थे इंडिया को कॉन्क्योर करने में एंड इनकी डेथ हो गई थी in Babylon, at Babylon in 1323 BC में। नेक्स्ट आते हैं हम मौर्य एम्पायर पे, ठीक है। Chandragupta Maurya assisted by Chanakya overthrow Dhanananda to lay the foundation of Mauryan dynasty. यही हो रहा है ना, देखो एक को हटा के एक आता है, ठीक है। अभी हमने कितनी डायनेस्टी पढ़ ली उस टाइम से, अभी मौर्य आता है, लेकिन कुछ डायनेस्टी इसमें से इंपॉर्टेंट है, जैसे नंदा डायनेस्टी इंपॉर्टेंट है, मौर्यन डायनेस्टी या एम्परर इंपॉर्टेंट्स हैं, ठीक है। तो मौर्यन एम्परर में भी अभी बहुत सारे एम्परर हैं। पहले जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य हैं, चाणक्य की मदद से इन्होंने धनानंदा को हटाया और अपना मौर्यन डायनेस्टी फॉर्म किया, ठीक है। इन्होंने सेकुलर निकेटर को भी डिफीट किया था।
मेगस्थनीज जो था, ठीक है, the Greek ambassador of Seleucus, ये आया था मौर्यन के कोर्ट में और इसी की एक बुक भी है, ठीक है। अभी आगे हमने सबसे पहले देखा था ना हिस्टोरिकल एविडेंट में, तो इंडिका करके जो बुक थी इसी ने ही लिखी थी। सो ड्यूरिंग his reign, किसके रेन, चंद्रगुप्त के राज्य के टाइम मेगस्थनीज ने बुक लिखी थी इंडिका और कौटिल्य ने बुक लिखी थी अर्थशास्त्र, ठीक है। कौटिल्य को विष्णुगुप्त और चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है, ये तीनों नाम एक ही पर्सन के हैं, ठीक है। Bindusara son of successor of Chandragupta Maurya was famous as Amrit Ghata, ठीक है। बिंदुसार किसका बेटा था? चंद्रगुप्त मौर्य का। अब बिंदुसार और बिम्बसार में कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है, मैं भी हो जाती थी इसलिए मैं बता रही हूँ। बिंदुसार कौन है? इसका बेटा है बिम्बसार, उसने एक अलग डायनेस्टी अपनी, अ, स्टार्ट की थी, ठीक है। Ashoka was the great ruler, he succeeded Bindusara. Ashoka जो था एक बहुत ही ग्रेट रूलर था और इसने बिंदुसार को सक्सीड किया। He fought Kalinga war in 261 BC, ठीक है। It was the last war fought by Ashoka, और ये लास्ट वॉर था जो अशोका ने लड़ा, ठीक है। His rock edict X triple I या rock edict 13 talked about Kalinga war, ठीक है। कलिंगा वॉर के बारे में बताता है ये rock edict. Ashoka is called as Devanampiya या पियादासी, इन दोनों नाम से भी अशोका को जाना जाता है। Sanchi Stupa was build by Ashoka, Ashoka ने सांची स्तूपा बिल्ड की थी। बृहद्रथ जो था ये लास्ट मौर्यन रूलर था। उसके बाद जो ये पुष्यमित्र शुंगा था, इसने लास्ट मौर्यन रूलर को किल किया और इसने अपना डायनेस्टी स्टार्ट किया, शुंग डायनेस्टी, ठीक है, नॉर्थ इंडिया में। सो मौर्यन डायनेस्टी के बाद आता है शुंग डायनेस्टी। अब इसके बाद है कुषाण एम्परर, ठीक है, ये ए डी थर्टी से लेके 1551 ए डी तक थे। They were the descendant of Central Asian countries. So इनके जो एंसेस्टर्स थे वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज से थे, ठीक है। कैथपिसिस वन जो था ये फाउंडर था इस डायनेस्टी का। विमा कैथपिसिस जो था इन्होंने बहुत large number of gold coin issue किया था। Kanishka 127 to 150 AD was the greatest ruler, ठीक है। तो कनिष्क का आपने नाम सुना होगा, ये दोनों नाम कभी सुना भी नहीं होगा, ठीक है। Was the greatest ruler and convene the fourth Buddhist council, इन्होंने फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल भी ली थी, ठीक है। ओके, इसके बाद आता है संगम एज, जिसमें तीन होते हैं, द पांड्यास, चोलास एंड चेरास। तो सबसे पहले पांड्यास के बारे में देखेंगे। द कैपिटल वाज मदुरई, ठीक है। इनके जो इम्पोर्टेंट किंग थे वो थे उनका नाम था नेदुन जिलियन, ठीक है। The first mention by Megasthenes, ये मेगास्थनीज ने सबसे पहली बार मेंशन किया था। According to him the kingdom was famous for pearls and was ruled by women. उसने ये लिखा था अपनी बुक में कि इनका जो किंगडम है ये फेमस है पर्ल्स के लिए, मोतियों के लिए, और वुमेन्स के द्वारा रूल किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है the Chola. The kingdom was called Chola Mandala, ठीक है, इनके किंगडम को चोला मंडाला बोला जाता था। The chief centre was Uraiyur, a famous place for cotton trade. इनका जो सेंटर था वो उरयूर था और यहाँ पे कॉटन ट्रेड बहुत ज़्यादा होता था। इनकी कैपिटल थी Kaveripattinam. A Chola king name Elara conquered Sri Lanka and ruled it over 50 years. एक चोला किंग थे जिनका नाम इलारा था, इन्होंने श्रीलंका को कॉन्क्योर किया था and around 50 years he ruled there. Okay, and एक और काफ़ी फेमस किंग थे इनके जिनका नाम था कारी कला। एंड लास्ट आते हैं हम चेरास पे। इनकी कैपिटल क्या थी? वंजी, ठीक है, also called as Kerala country. Fought against Cholas about A D one fifty, one one fifty A D में इनकी चोलास के साथ फाइट हुई थी। It owned its importance to trade with the Romans. Romans के साथ इनका काफ़ी ट्रेड होता था। The Romans set up two regimental there to protect their interest. Romans ने अपने दो रेजिमेंट्स भी वहाँ पे लगाए थे इनके जो भी इंटरेस्ट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। The great king Senguttuvan the red Chera, ठीक है, ये इनके ग्रेट किंग थे। नेक्स्ट आते हैं हम गुप्ता एम्पायर पे। ये कब से कब तक था? ए डी 319 से लेके ए डी 540 तक। श्री गुप्त जो था ये फाउंडर था इसका, ठीक है, इस डायनेस्टी का। Who was succeeded by Ghatotkacha. इसके बाद के कौन आया? Ghatotkacha. Chandragupta one was the first Gupta ruler to assume the title of Maha Raja Adhiraja. ये बहुत बड़ा टाइटल माना जाता था महाराजा अधिराजा का। एंड चंद्रगुप्त वन जो था गुप्ता रूलर्स का, इसको ये टाइटल मिला था। ही स्टार्टेड गुप्ता एरा, इन्होंने गुप्ता एरा स्टार्ट किया, ठीक है, ए डी 319 या 20 के बीच में। समुद्रगुप्त जो था is also known as Napoleon of India by V S Smith. V S Smith ने समुद्रगुप्त को नेपोलिया, नेपोलियन ऑफ इंडिया भी बोला था। अब ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आया तो इसको ध्यान से देखना, ठीक है। His court poet Harisena composed Prayag Prashasti. Prayag Prashasti एक नाम की इन्होंने, अ, इंस्क्रिप्ट लिखी थी और ये पूछा जाता है कि समुद्रगुप्त के जो पोएट थे उन्होंने क्या लिखा था या उनके पोएट कौन थे, तो आपको याद रखना है हरिसेना और उन्होंने लिखी थी प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है, इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन।
नेक्स्ट है इसके बाद चंद्रगुप्त टू, जिसको विक्रम आदित्य भी बोला जाता है। Gupta emperor reach its peak during the rule of Chandragupta two. जब चंद्रगुप्त टू रूल कर रहा था तो गुप्ता एम्परर अपने पीक पे था, ठीक है। पीक पे था मतलब एकदम अनडिफीटेबल टाइप हो चुका था ये। एक आयरन पिलर है Mehrauli iron pillar near Qutub Minar Delhi, जो इसके लिए डेडिकेट किया गया है, ठीक है। इसके फेमस पोएट कौन थे? Kalidas, also known as Shakespeare of India. ये क्वेश्चन भी आता है, शेक्सपियर ऑफ इंडिया किसे बोला जाता है? सो इट्स कालिदास, और ये इनके कोर्ट में रहा करते थे। फायान एक चाइनीज पिलग्रिम थे, ये भी इनके कोर्ट में आए थे। Next is Kumar Gupta one. So इन्होंने नालंदा महाविहार को फाउंड किया था। देन स्कंदगुप्त जो थे इन्होंने then Skandagupta repair Sudarshan lake. Gupta emperor was attacked by Hun during his reign. तो जब स्कंदगुप्त राज कर रहा था तब हंस के तरफ से गुप्ता एम्परर को अटैक हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट इज पुष्यभूति डायनेस्टी। ये ए डी 606 से लेके 647 तक चली थी। इनके जो ग्रेटेस्ट किंग थे वो थे हर्षवर्धना, सन ऑफ प्रभास्कर वर्धना, ठीक है, ये उसके बेटे थे। इन्होंने अपनी कैपिटल को शिफ्ट किया था कन्नौज में। Hiuen Tsang visited during his reign. Hiuen Tsang एक और चाइनीज पिलग्रिम था और ये इनकी रेन में विजिट करा था उसने। He established a large monastery at Nalanda. Nalanda में एक बहुत बड़ी मोनेस्ट्री इन्होंने इस्टेब्लिश की थी। Adorned his court, wrote Harshacharita and Kadambari. तो बाणभट्टा एक राइटर थे, ठीक है, और इनके कोर्ट को अडॉर्न मतलब क्या होता है? ब्यूटीफाई करना। इन्होंने काफ़ी किताबें लिखी थी जैसे कि हर्षचरिता और कादम्बरी। हर्षा जो था उसने खुद भी तीन प्लेस लिखी थी। कौन कौन से प्ले थे? प्रिया दर्शिका, रत्नावली एंड नागानंदा। अब कुछ बुक्स हैं एंड ऑथर्स हैं एंशिएंट इंडिया के जो जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, तो हम देखेंगे। ये बुक्स हैं इधर एंड ये ऑथर है। फर्स्ट इज बुद्ध चरिता जो लिखी गई थी अश्वघोषा के तरफ से। Next is Kumar Sambhava and Meghadatta जो कालिदास ने लिखी थी। देन अर्थशास्त्र कौटिल्य ने लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट इज राजतरंगिणी, ये कल्हाना ने लिखी थी। नेक्स्ट इज अष्ट अध्याय, ये पाणिनि ने लिखी थी। नेक्स्ट इज मुद्रा रक्षक, ये विशाखा दत्त ने लिखी थी। एंड लास्ट इज पंचतंत्र जो विष्णु शर्मा ने लिखी थी। ओके, सो ये था last topic of ancient history, ठीक है। नेक्स्ट में हम मेडिवल करेंगे एंड उसके बाद मॉडर्न भी करेंगे।
I hope बहुत सारी न्यू चीज़ें आपने सीखी होंगी एंड आपको ये सेशन अच्छा लगा। Thank you so much for watching. जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।